WELCOME TO RS क्लास दोस्तों, कैसे हो सब लोग, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज हम पढ़ेंगे IPC की धारा 352। जी हाँ, 352 क्या कहती है, क्या इसमें सजा का प्रावधान है? अगर 352 लग जाए किसी व्यक्ति पर तो इसमें जमानत कैसे मिलती है? देखिए 352 punishment assault or criminal force, क्या है ये सारा माजरा और क्या है इसमें जमानत का प्रावधान, विद एग्जाम्पल समझेंगे। इसमें 352 में अगर एफआईआर हो जाए तो उसमें जमानत कैसे मिलती है, समझेंगे विद केस। बने रहिएगा और जो भी भाई बहन हमारे चैनल पर नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा भाइयों, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए देखते हैं, लेट्स गो। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा समय न लेते हुए आज का सेशन। IPC धारा 352, जी भारतीय दंड संहिता की धारा 352 के अनुसार यदि कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति पर गंभीर या आपराधिक बल का इस्तेमाल करके हमला करता है, समझिएगा, देखिए 352 में क्या आएगा, यदि कोई व्यक्ति ए नाम का व्यक्ति बी नाम के व्यक्ति पर गंभीर आपराधिक बल का इस्तेमाल करके उस पर हमला करता है, यानी गंभीर आपराधिक बल इन्होंने इस्तेमाल किया बी पर और उस पर हमला कर दिया, तो धारा 352 उस पर लगाई जाएगी। जी हाँ साथियों, धारा 352 के तहत वो दोषी होगा। तो ऐसे व्यक्ति पर धारा 352 लागू होती है। धारा 352 गंभीर प्रकोपन, खुद पर काबू न होना, क्या कहती है, खुद पर काबू न होना के बिना हमला करना या आपराधिक बल का इस्तेमाल करके हमला करना, यानी खुद पे काबू नहीं रहता है। एग्जाम्पल देखिए, अगर ए नाम का व्यक्ति बी नाम के व्यक्ति से कोई झगड़ा हो जाता है किसी छोटी सी बात को लेकर, और ए नाम का व्यक्ति ये है काबू नहीं कर पाता, जो कि कहते हैं बहुत गर्म खून है, इसमें रुक नहीं पाता है, थोड़ी मोटी कोई बात हो जाए तो उस पर ही ये गर्म हो जाता है और बी नाम के व्यक्ति पर हमला कर देता है, और ऐसा आपराधिक हमला करता है जो कि बहुत ही खतरनाक हो सकता है वो उसके लिए, तो धारा 352 के तहत वो दोषी माना जाएगा। साथियों कुछ लोग होते हैं जिनका उनके गुस्से पर कंट्रोल नहीं होता है, वो गुस्से में कुछ भी कर देते हैं, बिना सोचे समझे नुकसान कर देते हैं। जी दोस्तों, बिना सोचे समझे नुकसान कर देते हैं और वो गुस्से में कुछ भी नहीं देखते हैं कि अक्सर लड़ाई में देखते हैं कि किसी व्यक्ति को ज़्यादा गुस्सा आ जाता है तो वह सामने वाले व्यक्ति पर हमला करने लग जाता है और ऐसे में गंभीर रूप से घायल भी हो जाता है, तो धारा 352 के तहत वो अपराध करता है। साथियों देखिए एग्जाम्पल द्वारा, ए नाम का व्यक्ति और बी नाम के व्यक्ति में लड़ाई हो जाती है, इन दोनों में आपस में लड़ाई हो जाती है और ए नाम का व्यक्ति जो है अपने गुस्से पर कंट्रोल नहीं कर पाता है और गुस्से पर कंट्रोल ना कर पाने के कारण इस पे ऐसा कोई आपराधिक हमला कर देता है कि जिससे वो गंभीर रूप से घायल हो जाए या फिर उसकी मृत्यु हो जाए। ठीक है साथियों, वो फिर अलग धारा आ जाएगी। लेकिन अगर गंभीर रूप से घायल हो जाता है अपने गुस्से पे काबू ना करते हुए तो धारा 352 के तहत वो दोषी माना जाएगा। दोस्तों आगे देखते हैं, आगे और क्या कह रहा है। गंभीर प्रकोपन, परेशानी होने से हमला करने या आपराधिक हमला करने के लिए अपराधी को दंड देने से जो कोई भी व्यक्ति कोई संकेत या तैयारी इस आशय से करता है या यह जानते करता है कि ऐसे संकेत या तैयारी करने से किसी उपस्थित व्यक्ति को यह आशंका हो जाएगी कि जो वैसा संकेत या तैयारी करता है वह उस व्यक्ति पर आपराधिक बल का प्रयोग करने ही वाला है। जी साथियों, यानी ए नाम का व्यक्ति होता है और बी नाम के व्यक्ति पर जो ऐसा हमला करेगा कि जेड नाम के व्यक्ति को यह संकेत हो जाए कि ये बी नाम के व्यक्ति पर हमला करने वाला है। कौन? ए नाम का व्यक्ति। अगर उसे यह संकेत हो जाए और वो जाके सूचना दे दे तो ए नाम के व्यक्ति जो है 352 के तहत दोषी पाया जाएगा। साथियों, वह हमला करना कहलाता है जो अपराधी भारतीय दंड संहिता की धारा 352 के तहत अपराध करता है तो ऐसे अपराधी को इसी धारा में दिए गए प्रावधानों के अनुसार दंड देने का प्रावधान भी किया गया है। जी दोस्तों, ए नाम का व्यक्ति बी नाम के व्यक्ति पर ऐसा हमला करता है कि उसकी गंभीर परिस्थितियों में उसका जीवन संकट में आ जाए और धारा 352 में सजा का प्रावधान। देखिए, धारा 352 अगर किसी के ऊपर लग जाती है तो सजा का प्रावधान क्या क्या है? IPC section 352 के अनुसार यदि कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति पर गंभीर या आपराधिक बल का इस्तेमाल करके हमला करता है तो ऐसे व्यक्ति को 3 माह का कारावास और आर्थिक जुर्माना लगाकर दंडित किया जाता है। इसमें आर्थिक जुर्माना है 500 रुपए से ज्यादा का नहीं होगा। साथियों, अब बात करते हैं कि यह अपराध किस श्रेणी में आता है। देखिए, यह एक संज्ञेय अपराध है और गैर जमानती अपराध है, किसी भी मजिस्ट्रेट द्वारा विचारणीय। अगर बात की जाए कि यह कौन सा अपराध है तो यह कॉग्निजेबल ऑफेंस आता है, गैर जमानती है, नॉन वेलेबल वारंट है, किसी भी मजिस्ट्रेट यानी ट्रायल कहाँ उसका, किसी भी मजिस्ट्रेट द्वारा यह विचारणीय है। यह अपराध जिस व्यक्ति पर हमला या आपराधिक बल का प्रयोग कर हमला हुआ है उसके द्वारा समझौता करने योग्य है। अगर किसी पर आपराधिक बल से हमला होता है उसकी मृत्यु होने का भी खतरा रहता है। अगर ऐसे में उसे गंभीर चोट लग जाती है तो IPC section 352 अप्लाई होता है साथियों। जी साथियों, अगर कोई व्यक्ति ए नाम का व्यक्ति जो है बी नाम के व्यक्ति पर ऐसा हमला करता है कि उस हमले से उसकी मृत्यु हो सकती है तो वो पहले धारा 352 के तहत दोषी माना जाएगा। कौन सी धारा के तहत? 352 के तहत वो दोषी माना जाएगा। तो आज की क्लास कैसी लगी ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आगे एक नई धारा लेके, एक नया सेक्शन लेके IPC का आपके सामने फिर हाजिर होता हूं। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।